I hope again clear होगा ये, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। दिक्कत है तो रिवाइंड करके एक बार फिर देख लिया वीडियो, ठीक है। नाउ ठीक है, सॉरी, फिफ्थ क्वेश्चन आ गया। F x raise to power two thousand seven, zero से लेकर एक्स तक, F T two thousand six D T two plus T square, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है, F x raise to power two thousand seven is equals to zero से लेकर एक्स तक F T raise to power, अच्छा अभी तो क्या चल रहा है, कुछ नहीं, चलो two thousand six upon two plus T square D T. ये तो इजी क्वेश्चन है। क्यों है इजी? क्योंकि लिमिट में एक्स दिखाई दे रहा है, पहला चीज, दूसरा अंदर सब कुछ टी है, एक्स कहीं है नहीं, तो दिक्कत होगी नहीं, डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट करेंगे। वही टाइप टू है, क्योंकि लिमिट के अंदर वेरिएबल है, लिमिट के अंदर वेरिएबल है तो डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डिफ्रेंशिएट कर दिया, आ जाएगा two thousand seven F x raise to power two thousand six into f dash x, chain rule से, is equals to x का डिफ्रेंशिएशन वन इंटू आ जाएगा एफ एक्स, अंदर जहाँ पे भी टी दिखाई दे सब जगह अपर लिमिट रख दो। डिफ्रेंशिएशन में सब पढ़ाया था हमने कैसे करते हैं डिफ्रेंशिएशन, इंटीग्रेशन का डिफ्रेंशिएशन, तो टू थाउजेंड सिक्स आ गया, टू प्लस एक्स स्क्वायर ये आ गया, ठीक है। तो f x two thousand six, F x two thousand six, ये ठीक है। ये वैसे थियोरेटिकली तो ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते, तो हमारे पास एक तो ऑप्शन ये आ गया कि एफ एक्स अगर जीरो हो जाए, ये ठीक है, तो एक तो आंसर ये आ गया। और if f x is not identically zero, identically zero बोलने का मतलब क्या है कि f x is equal to zero function की बात कर रहे हैं। जैसे एक तो साइन एक्स हो गया, हम पूछें साइन एक्स का वैल्यू जीरो होता है तो हम बोलेंगे बिल्कुल होता है। साइन एक्स का वैल्यू तो जीरो हो गया, पाई हो गया, टू पाई हो गया, सब जगह जीरो ही आता है, सब जगह नहीं sorry, zero two pi three pi इन सब जगह जीरो पे आता है, इन सब जगह जीरो आता है, but that is not identically zero. Sine x ऐसा थोड़ा कि हमेशा ही जीरो है, ऐसा नहीं है, ये ठीक है। उसी तरीके से ये जो पहला आंसर आया है वो हमारा है f x is equal to zero, identically zero. Identically zero होने का मतलब क्या है, y is equal to zero function है, मतलब एक्स एक्सिस है हमारा ग्राफ, तो वो तो हमारा एक फंक्शन हो गया। एक्स एक्सिस भी एक फंक्शन ही है, कोई दिक्कत नहीं, वो भी एक स्ट्रेट लाइन है, तो एक आंसर तो हमारा यही हो गया। दूसरा हमने बोला कि अगर आइडेंटिकली जीरो नहीं है, ठीक है, जैसे अगर साइन एक्स है तो साइन एक्स से कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि साइन एक्स आइडेंटिकली जीरो नहीं है। अगर मान लीजिए यहाँ पे साइन एक्स लिखा होता तो उसे, उसे तो हम कट कैंसिल कर देते दोनों तरफ से, कोई दिक्कत नहीं, ये ठीक है, क्योंकि वो हर जगह जीरो नहीं है, ठीक है।
बट अगर y is equal to zero ही लिखा है तो तो कैंसिल नहीं कर सकते ना, वो तो हर ही जगह जीरो है। तो हमने क्या बोला कि दोनों तरफ से कैंसिल कर दिया, फिर तो आ गया two thousand seven into f dash x is equal to one upon two plus x square. F x raise to two thousand six cancel कर दिया अगर आइडेंटिकली जीरो नहीं है तो, ठीक है, इसको इंटीग्रेट कर लिया तो आ जाएगा two thousand seven f x is equal to, या गया a square plus x square का इंटीग्रेशन कितना होगा, one upon a tan inverse x upon a. ठीक है, आई होप मैंने क्वेश्चन में कोई गलती नहीं की है, शायद नहीं की है। टू प्लस टी स्क्वायर ही था क्या? हाँ, टू प्लस टी स्क्वायर ही था, कोई बात नहीं, यही आंसर आ गया ये, ठीक है। बस एक प्लस सी और आएगा क्योंकि इंडेफिनेट इंटीग्रेशन क्या है, उसके लिए वापस यहाँ पे पहुँचे। इसमें अगर मैंने x is equal to zero रखा तो ये इंटीग्रल हो जाएगा जीरो से जीरो तक का, तो यहाँ पे एफ जीरो कितना आ जाएगा, जीरो, तो एफ जीरो जीरो आ गया ये, ठीक है। एफ जीरो जीरो आ गया तो उसको यहाँ पे यूज़ किया तो सी का वैल्यू जीरो आ जाएगा, एफ जीरो ये और ये तो जीरो ही हो जाएगा तो सी जीरो हो गया, ठीक है। तो फिर कितना आ गया, two thousand seven f x is equal to one by root two tan inverse x by root two, ठीक है। और या फिर this implies f x is equal to one upon two thousand seven root two into tan inverse x by root two. अच्छा, वैसे अगर ये जो क्वेश्चन आंसर जो आया ना, इसको हमें वापस उठा के थियोरेटिकली क्वेश्चन में रख के देखना चाहिए वापस। कैसे देखेंगे, मतलब तुम अपने आप वेरीफाई करना कि जो एफ एक्स आया है उसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो, एफ टी जो आया ना उसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो, फिर इंटीग्रेट करके देखो कि दोनों तरफ से बराबर बराबर आ गया कि नहीं आ गया। अगर दोनों तरफ से बराबर बराबर आ गया, ठीक है, तो फिर ये एक्सेप्टेबल है, तो फिर यही आंसर हो गया। थियोरेटिकली तो हमें चेक करना चाहिए क्योंकि ऐसा जेई में क्वेश्चन आ चुका है, ऐसा मतलब जेई में क्वेश्चन आ चुका है, मतलब क्वेश्चन उन्होंने गलत दे दिया, ऐसा नहीं कि उन्होंने जानबूझ के दिया, उनसे गलती ऐसा हो गया कि जो हमने फंक्शन निकाला ये, ठीक है, उसको जब वापस सेटिस्फाई करा के देखा तो वो सेटिस्फाई नहीं हुआ। उसका मतलब क्या है कि जो इन्फॉर्मेशन दे रखा था क्वेश्चन में वो इनकंसिस्टेंट था ये, ठीक है। तो उस साल तो कुछ हुआ नहीं क्योंकि उन्होंने जानबूझ के वो क्वेश्चन नहीं दिया था, वो तो गलती से ऐसा हो गया। तो चार ऑप्शन में कोई ऐसा ऑप्शन ही नहीं था, तब तो उन्हें वो बोनस करना पड़ा, सभी को मार्क्स देना पड़ा ये, ठीक है। बट ऐसा क्वेश्चन हम जानबूझ के दे सकते हैं, ये ठीक है, मतलब ऐसा हो सकता है ये हमने फंक्शंस में, सॉरी डिफरेंशिएशन वाली जगह बोला था, फंक्शन में ही बोला था जब डिटर्मिनेशन ऑफ फंक्शन पढ़ा था कि जो भी आंसर आए इसको एक बार वापस रख के, ये ठीक है, वापस रख के जो क्वेश्चन है इसमें वेरीफाई करके देखा कि दोनों तरफ से बराबर बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो इस वाले केस में करके देखना आ जाएगा। ठीक है, आ जाएगा। तो उसके बाद हमने बोला कि ये हमारा आंसर सही है फिर मतलब। और अगर मान लिया इसको मैंने वापस जाके रख के देखा और एब्सर्ड वैल्यू आ जाए कुछ, ये ठीक है, अभी तो क्या होना चाहिए, दोनों तरफ एग्जैक्टली बराबर बराबर आ जाना चाहिए। ये ठीक है, मान लिया मैंने इसको रख के देखा और एक्स स्क्वायर बराबर जीरो आ जाए मान लिया, तो वो फिर सेटिस्फाई नहीं हुआ, आइडेंटिकली कहाँ सेटिस्फाई हुआ। एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर आना चाहिए या फिर जीरो बराबर जीरो आना चाहिए, तभी हम बोलेंगे कि ये सोल्यूशन वैलिड है। ठीक है, तो ये एक स्टेप और है जो तुम खुद करके देखोगे। ठीक है, क्या करके देखेंगे कि ये जो एफ एक्स आया है उसको वापस इस इंटीग्रल से वेरीफाई करके देखा कि ये दोनों तरफ कंसिस्टेंट इंफॉर्मेशन है या नहीं है। तो हमने क्या बोला, जितने भी पार्ट हमने यहाँ पे कराए हैं उन सब में आ जाएगा। फिर हमने बोला कि जेई में ऐसा क्वेश्चन एक दो बार आ चुका है जो क्वेश्चन गलत था, क्योंकि उसने करस्पॉन्डिंग ऑप्शन ऐसा दे ही नहीं रखा था जिसमें इंफॉर्मेशन ऐसा इनकंसिस्टेंट था, तो जेई में तो उन्हें बोनस करना पड़ा। बट गोइंग फॉरवर्ड ऐसा क्वेश्चन हम दे सकते हैं। ठीक है, अब तुम लोग इतनी कैलकुलेशन अगर एक क्वेश्चन में हो रहा है तो वो ऑब्जेक्टिव में कहाँ आ जाएगा, कोई बात नहीं, हम इसको पैराग्राफ बना के दे सकते हैं। अगर मेरे को लगता है कि एक तीन मार्क्स के एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए इतना कैलकुलेशन जस्टिफाइड नहीं है मान लिया, तो मैं पैराग्राफ बना के दे सकता हूँ। तो तीन क्वेश्चन के लिए तो ये वर्थ कैलकुलेशन है कम से कम, ये ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये आउटडेटेड इन्फॉर्मेशन है, ये जेई में क्वेश्चन आ चुके हैं इनके ऊपर, इसीलिए कराया जा रहा है। ठीक है, पहला चीज़। दूसरा, अब कोई बच्चा ये बोलेगा कि यहाँ तो तुमने मना किया कि एफ एक्स जीरो नहीं है और यहाँ बोल रहे हैं कि एफ जीरो जीरो है, ये कैसी बा, गलत बात है। तो फिर हम उसको क्या बोलेंगे कि जब हमने यहाँ पे बोला था तो उस, उस टाइम पे बहुत कुछ समझाया भी था, हमने यहाँ पे बोला था यहाँ पे तीन ऐसे बराबर लगा रखे हैं, उसका मतलब क्या कि हमने ये डिनाई किया है कि ये आइडेंटिकली जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए एक्स की हर वैल्यू के लिए जीरो हो जाए, कहीं कहीं जीरो है तो कोई दिक्कत नहीं, डिफरेंशियल इक्वेशन में फिर कोई दिक्कत नहीं, कैंसिल वैंसिल कर सकते, सही है। तो ये तो एफ जीरो बराबर जीरो आया है, जैसे हमारा फंक्शन तो यह है ना टेन इनवर्स एक्स, ये हमेशा जीरो थोड़ा है, ये तो बस कुछ ही जगह पे जीरो है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं। वहाँ पे हमने आइडेंटिकली जीरो के लिए मना किया है, हमने ये नहीं बोला है कि जीरो होना ही नहीं चाहिए, सही है। तो ये तो हमारा टॉपिक खत्म हो गया डिटर्मिनेशन ऑफ फंक्शन का। I hope you have followed and you must have enjoyed I guess.